दिल्ली के इंदरलोग इलाके में हैं और इंदरलोग इलाके की उसी मस्जिद के सामने खड़े हैं जहां आज देर से दो बज़े के बीच में एक पुलिस वाले ने नमाजीयों के साथ बस सलूकी की थी और उसके बाद पुलिस वाले के साथ जड़ब हुई थी हलाकि उस पु आप देख सकते हैं इंडरलोक कि इलाकेमें सैक्डो पुलिस कर्मियों को तेनाथ कर दिया गया है ताकि किसी तरह की स्थिति न बिगडंगे लेकिन फूलिस वाले को सस्पेंट करने के बाद यहां इस्थिती काबू में है यहां कि अस्थानिया लोगों से बातचीत करते हैं आपका नम जी मेरा नम एड़ोकेट फराज खान और मैं यहां पर लोकल रहने वाला फराज जी हुआ क्या था यहां पर फ्राइडे का नमाज का वक्त जुमे की नमाज का वक्त जो होता है तो अब जैसे मज़ित में जगा फूल हो गई थी तो कुछ लोग जो थे जो बाहर नमाज पढ़ ले थे तो जो चौकिन चार्ज हैं एसाई मनोज तो उन्होंने एट टाइम ओप्रेंग आफ नमाज सजदे की टाइम पर उसके बैक पे किकमारी जो वीडियो वाइरल हो हाँ किकमारी और और असब्बे लेंग्विच का लेकिन उन्हें सस्पेंट कर दिया गया है कैसे महौल काबू में आया क्योंकि लेटा हुए इस चीज़ का विरोध भी किया और पुलिस ने भी जो सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं एसीपी एंडी सीपे जॉइन कमिशनर हैं सब आ गए थे उन लोगों ने इस बात काफिश सपोर्ट करा और गलत को गलत कहा और इस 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 तानी लोगों के बीच में जाक कर हम वकीलों ने पुलिस वालों ने सब ने जाकी बीच में बात करी तब जाके वो लोग शांत हुए और अपने अपने घर को लट गए देखें यहां पहले अपसे थोड़ी देर पहले भीड जुट गई थी आप अस्थानियों लोगों को देख सकते हैं पुलिस ने जो कि कि सैकड़ों की संख्या में यहां तैनाती कर दी गई है ताकि महौल ना बिगड़े लेकिन भीड जो जुटी थी एक खास समुदाय के लोगों की वो लोग अपने घरों में वापस चले गए हैं कुछ लोग यहां जरूर मौजूद हैं लेकिन यही कह रहे हैं कि महौल अब शान्त हो गया है क्योंकि पुलिस ने एक्शन किया है कैमरा पर्सन पंकेश्ट उमर के साथ नीरज कुमार न्यूज एट इन इंडिया दिल्ले